पटेल स्वागत करता हूँ आपको अपने YouTube channel mister SP point में। साथियों, आज हम विज्ञान वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए बीएड प्रवेश परीक्षा, जो यूपी बीएड यूपी बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए 50 most important previous year question लाए हैं, जो कि आपको जानना और उसको देखना बेहद ज़रूरी है। उसके लिए आपको वीडियो में अंत तक बना रहना होगा। और साथियों, आपको बता दूँ कि लगातार मैं अपने इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म से सभी के लिए जो कि बीएड प्रवेश परीक्षा की ज़बरदस्त तैयारी करवा रहा हूँ, उसके लिए आप लोग चैनल से जुड़ जाइए और वीडियो को देखिए। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन जो है, डायरेक्ट हम क्वेश्चन की ओर चलेंगे। पहला क्वेश्चन क्या है साथियों? अधातु जो कक्ष तापमान पर द्रव अवस्था में रहती है, ऐसी अधातु बताइए। चार ऑप्शन दिया गया है, पहला फ्लोरीन, दूसरा क्लोरीन, चौथा तीसरा जो है ब्रोमीन और डी वाला ऑप्शन है आयोडीन। तो इनमें से पूछा है अधातु जो कक्ष तापमान पर द्रव अवस्था में रहती है, ऐसा कौन सा इसमें से है अधातु जो कक्ष तापमान पर द्रव अवस्था में होती है? तो इसका राइट आंसर होगा, आप लोगों को पता होना चाहिए, option number C, bromine is right answer. तो साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में कौन सा तत्व नहीं है? चार ऑप्शन दिए हैं, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व नहीं है ये हमको देखना है। दो नंबर में ऑप्शन क्या है देखिए, graphite, germanium, silica and silicon. तो ये चार ऑप्शन दिए हैं, इनमें से जिस जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर होगा सिलिका। सिलिका जो है कोई भी तत्व नहीं है, बाकी ग्रेफाइट, जर्मेनियम एंड सिलिकॉन ये सारे तत्व हैं। तो ऐसे ही बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन लगातार देखने के लिए आप लोग लगातार वीडियो को अंत तक देखिएगा। उसके अलावा आप हमारे इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म जो है इसके प्रोफाइल पे जाइए और वहाँ प्लेलिस्ट में जाकर देखिए, इसकी प्लेलिस्ट बनाए गए हैं, उसमें बहुत सारे पिछले जो मैंने अभी वीडियो अपलोड किए हैं हाल ही में, वो वीडियोज आपको देखने को मिल जाएंगे। उसके अलावा और आपको बता दूं, विज्ञान वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए है। विज्ञान वर्ग से आप लोग समझते होंगे, आप लोग ग्रेजुएट हो चुके हैं कि विज्ञान वर्ग का मतलब जो बीएससी करके आप बीएड का एग्जाम देंगे उनके लिए यह वीडियो है, क्योंकि Science के क्वेश्चंस हैं, बाकी जीके और हिंदी ये सारे जो दोनों लोग की होता है। तो चलिए तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, सीएनजी का मुख्य घटक है। तीसरा क्वेश्चन क्या है साथियों, सीएनजी का मुख्य घटक है, इनमें से कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए क्या है, ethane, B propane, C methane and D butane. इनमें से राइट आंसर जो होगा साथियों, इसका तीसरे का right answer option number C. लगातार ऑप्शन नंबर सी आ रहा है राइट। तो इसका मीथेन सी एच फोर होता है, मीथेन संपीड़न जो प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव है या, तो ये आपको याद करना है, सीएनजी का मुख्य घटक मीथेन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
देखते हैं साथियों, निम्नलिखित निम्नलिखित एक हरित गृह जो गैस नहीं है, निम्न जो निम्नलिखित एक हरित गृह गैस नहीं है, इनमें से पूछा है गृह गैस कौन सा नहीं है? Carbon dioxide, methane, nitrous oxide और डी नाइट्रोजन। कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइए कौन होगा। तो इसका राइट आंसर होगा साथियों, आप लोग बताइए। कमेंट बॉक्स में कुछ सवालों के जवाब आप लोग ज़रूर बता दिया करिए, क्योंकि आप लोग जब लगातार कमेंट करेंगे तो आपके माइंड में ये सवाल बना रहेगा। तो देखिए फोर नंबर जो है आप लोग ऐसे आप कमेंट कर सकते हैं। फोर नंबर का राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी नाइट्रोजन। जो नाइट्रोजन है साथियों, ये हमारा क्या है, गृह गैस नहीं है। उसके अलावा साथियों अगला क्वेश्चन की ओर चलेंगे, जल्दी जल्दी चलते हैं साथियों, क्योंकि समय बहुत हो जाता है और बहुत सारे साथी कमेंट करते हैं कि थोड़ा आराम से चला करिए, हम लोगों को भी समय मिल सके ऑप्शन को चूज करने का। तो ठीक है, इसीलिए वीडियो को आप लोग थोड़ा बड़ा भी हो जाए लेकिन पूरा अच्छे से देखा करिए, ताकि आपका बीएड प्रवेश परीक्षा में अच्छे नंबर आ सके। चलिए पांचवा है, एक बांध में इकट्ठा किए गए जल में होती है, क्या होती है? यहाँ यहाँ हम लोगों को फिल करना है। कोई ऊर्जा नहीं होती है, एक बांध में इकट्ठा किए गए जल में कोई क्या नहीं होता है, कोई ऊर्जा नहीं होती, विद्युत ऊर्जा होती है या फिर गतिज ऊर्जा होती है या स्थितिज ऊर्जा होती है। इसमें पूछा है ऑप्शन कौन सा राइट होगा। फाइव नंबर का ऑप्शन नंबर डी, स्थितिज ऊर्जा होती है। एक बांध में इकट्ठा किए गए जल में स्थितिज ऊर्जा होती है। बांध आप लोग जानते ही हैं, डैम जो होता है वही हम लोग कहते हैं, वहाँ पे जो पानी इकट्ठा किया जाता है उसमें स्थितिज ऊर्जा होती है। और सिक्स नंबर क्वेश्चन चलते हैं। देखिए S O N A R में हम इस्तेमाल करते हैं, जो सोनार है, सोनार कह सकते हैं, इसमें कौन सी चीज़ का इस्तेमाल करते हैं? पराध्वनि, पराध्वनिक तरंगे या फिर इंफ्रासोनिक तरंगे, रेडियो तरंगे, श्रवणीय ध्वनि तरंगे, कौन सा है option number right? Six number के साथियों ऑप्शन नंबर ए, पराध्वनिक तरंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, संजय संजय गांधी वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है, कहाँ पर स्थित है? आप लोगों को बहुत अच्छे से पता होगा, आप लोग हमेशा अगर करंट कुछ भी देखते होंगे तो option number D. Seven number के साथ ही option number D, Sanjay Gandhi वन्य जीव अभ्यारण्य महाराष्ट्र में स्थित है। Option number D is right answer. ये सारी चीज़ें जो है आप लोग तैयार कर लीजिए। आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यदि आप लोग one day exam, SSC exam, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो बीएड के प्रवेश परीक्षा के साथ साथ आपका वो भी तैयार हो जाएगा। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्योदय व सूर्यास्त के समय सूर्य का जो रंग लाल होता है, क्योंकि जब आपको पता होगा, ये एक फैक्ट समझिए या फिर एक आ, कुछ क्रिया ही है जिसके कारण होता है, मैं बताने वाला हूँ। सूर्य जब उदय होने लगता है या फिर सूर्य अस्त होने लगता है, उस समय सूर्य का रंग जो होता है आपको एकदम रेड दिखाई देता है, पीला नहीं दिखाई देता। वो क्यों दिखाई देता है, कारण क्या है, वही पूछा है। तो एट नंबर का जो सही आंसर होगा इनमें हम लोगों को देखना है, तो ऑप्शन नंबर ए, ए या डी सही उत्तर है। कहने का मतलब देखिए, लाल रंग का सबसे कम बिखराव होता है, नीले रंग का सबसे कम क्या है बिखराव होता है, लाल रंग का सबसे अधिक बिखराव होता है, नीले रंग का सबसे अधिक बिखराव होता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका जो है राइट आंसर होगा। और बाकी नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए, नाइन नंबर क्वेश्चन क्या है साथियों, निम्नलिखित में कौन सी एक धातु को चुंबकीय विभाजन द्वारा अलग नहीं किया जा सकता। नाइन नंबर का राइट आंसर होगा option number A. Option number A जो है nickel, option number B cobalt, option number C chromium, option number D steel. यहाँ पर निकिल जो है आप लोग कंफ्यूज हो सकते हैं, मैंने भी अभी आ, निकिल को इस क्वेश्चन में राइट को समझा, लेकिन इसका right answer option number C है क्रोमियम। निकल नहीं होगा, निकल जो है ये नहीं होगा, लेकिन आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। चुंबकीय विभाजन द्वारा अलग नहीं किया जा सकता वो पूछा है, जिसको अलग किया जा सकता वो निकल है, लेकिन क्रोमियम को अलग नहीं किया जा सकता चुंबकीय विभाजन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक कण एक्स में सत्रह प्रोटॉन, सेवनटीन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो है एट्टीन है और वह इलेक्ट्रॉन जो है एट्टीन है। इस कण के जो होने की सबसे अधिक संभावना है, इस कण के होने की सबसे अधिक संभावना क्या है, धनायन, अणु, ऋणायन। <clears throat> तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दस का बी, बी जो है राइट आंसर होगा ऋणायन, क्योंकि प्रोटॉनों की संख्या बराबर इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है। क्योंकि इलेक्ट्रॉन देख रहे हैं आप लोग, जो <clears throat> इसमें इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रोटॉनों की संख्या से एक अधिक है और कण जो है ऋणायन होगा, <clears throat> समझ रहे हैं, इसीलिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं साथियों, इलेवन नंबर क्या है, निम्नलिखित में से रासायनिक परिवर्तन कौन से हैं? लकड़ी का सड़ना, लकड़ी का जलना, लकड़ी का कटना, लकड़ी में कील ठोकना, इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? रासायनिक परिवर्तन से आप लोग समझिए जो रिएक्शन करके गड़बड़ हो जाए, ख़राब हो जाए या फिर रिएक्शन कर जाता हो। कुछ चीज़ें फिजिकली होती है, हम लोग देखते हैं भौतिकी परिवर्तन जिसको बोला जाता है, जैसे कोई चीज़ तोड़िए, काटिए, उसमें कुछ ठोक करके छेद करके डालिए, तो वो भौतिक परिवर्तन कहे जाते हैं। लेकिन रासायनिक परिवर्तन क्रिया होती है एक, तो वो कौन सा होगा राइट आंसर इसमें चूज करना है एक दो, ऑप्शन नंबर एक क्या दिया है, एक एवं दो, दूसरा दिया दो एवं तीन, तीसरा दिया तीन एवं चार, चौथा दिया एक एवं चार। तो ग्यारह नंबर का right answer option number A. और ए में क्या क्या है, पहला है दूसरा है, तो पहला लकड़ी का सड़ना, दूसरा लकड़ी का जलना, ये रासायनिक परिवर्तन है। अब चलते हैं हम लोग टेन इलेवन नंबर के बाद ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए साथियों आज बहुत आराम से चल रहे हैं, बहुत बढ़िया से आपको बढ़िया समय देते हुए। और ट्वेल्व नंबर जो है विद्युत प्रतिरोधक की इकाई है, विद्युत प्रतिरोधक जो है उसकी इकाई कौन सी है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी।
विद्युत प्रतिरोध की इकाई ओम होती है, option number D ohm. Ohm आप लोग पढ़े होंगे, ओम विद्युत प्रतिरोधक की इकाई होती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आप लोग ये मात्रक जो होता है ज़रूर याद कर लीजिएगा, बहुत सारे मात्रक क्वेश्चन आ जाते हैं साइंस से, बहुत हल्का क्वेश्चन होता है। आपको ए जी एन ओ थ्री का एक विलयन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन A G N O three A G विस्थापित नहीं करता है? मतलब इसका राइट आंसर आपको बताना है थर्टीन नंबर का। तो थर्टीन नंबर का राइट आंसर होगा साथियों ऑप्शन नंबर सी। आप लोगों को बता दूं कि सोना चांदी की तुलना में कम सक्रिय होने के कारण जो ए जी एन ओ थ्री होता है ये विलयन से ए जी स्थापित जो विस्थापित नहीं करता है, इस वजह से यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो सी है सही होगा, सोना यही कारण है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलता है, चेचक। चेचक एक बीमारी है, आप लोगों को पता होगा। चेचक के टीके का आविष्कार किया गया था, कहाँ पे किया गया था चेचक के टीके का आविष्कार? तो चौदह नंबर का राइट आंसर है option number B, Edward Jenner द्वारा। एडवर्ड जेनर द्वारा चेचक के टीके का आविष्कार किया गया था। ऐसे आपको आगे चल के और भी क्वेश्चन मिलेंगे। कोरोना के टीके का आविष्कार कौन किया, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। जैसे एक वक्त क्या हुआ, चेचक के टीके का आविष्कार कौन किया था, वही पूछा गया राइट आंसर। तो चौदह नंबर का राइट आंसर आपको बता दिया option number B, Edward Jenner द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं साथियों, पीतल एक मिश्र धातु है, पीतल एक मिश्र धातु है, तो इसका राइट आंसर होगा पंद्रह नंबर का। आपको बता दूं कि पीतल एक मिश्र धातु है साथियों, ये क्वेश्चन आप लोग याद कर लीजिए, ऑप्शन नंबर डी सही होगा, पीबी व एसएन, पीबी एवं एसएन, इसका right answer option number C. तो साथियों ऐसे ही लगातार क्वेश्चन आप लोग देखिए। और जो यह क्वेश्चन हमने बताया है पीतल एक मिश्र धातु है, इसमें साथियों आंसर जो है हमने जो पढ़ी थी सीट में गलत दिया था, और आप लोगों को मैं राइट आंसर बता देता हूँ। मैं भी पीबी व एसएन बताया हूँ जो कि उस मतलब सेट में मिला, लेकिन इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। पंद्रह नंबर का ऑप्शन नंबर डी है जेड एन व सी यू. तो जेड एन जो है फोर्टी परसेंटेज होता है, सी यू साठ परसेंट होता है, इसीलिए यह एक मिश्र धातु है। तो जो पीतल एक मिश्र धातु है, किसकी किसका मिश्र धातु है? जेड एन जो है, जिंक जो है चालीस परसेंट होता है और कॉपर साठ परसेंट होता है, इसलिए option number D is right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं साथियों, सोलह नंबर क्वेश्चन है, किसी तत्व का परमाणु क्रमांक बीस है, आधुनिक आवर्त सारणी में इस तत्व का जो है रखा जाएगा, कहाँ रखा जाएगा साथियों, यही पूछा है इसमें। सोलह नंबर का राइट आंसर होगा, जो आप लोग जानते हैं, जो इसके हम लोगों को सारणी बनानी है, तो सारणी में ऑप्शन नंबर बी जो होगा राइट आंसर होगा। छठवीं सारणी में दो आठ आठ दो करके इसकी बनेगी। आप लोग आप देखेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं साथियों हम लोग। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, बीएड प्रवेश परीक्षा में ये सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं साथियों, इसलिए आप लोग इसको इंपॉर्टेंट समझिएगा और इंपॉर्टेंट देख करके इसको नोट भी करिएगा। यदि किसी वस्तु का तापमान दो टू हंड्रेड सिक्सटी एट के है तो यह बराबर होगा, किसके बराबर होगा यही पूछा है सेवनटीन नंबर। तो आपको बता दूं इसका राइट आंसर होगा, आप लोग डायरेक्ट जान जाइए option number A minus five degree centigrade. ऐसे ही क्वेश्चन साथियों लगातार मैं आपको बताते चल रहा हूँ, इसलिए वीडियो में अंत तक बने रहिए। एट्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए, एल्कोहल मिश्रण नहीं है, एल्कोहल किसका मिश्रण नहीं है यही पूछा है इसमें क्वेश्चन में। तो देखिए जो अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा मिश्रण नहीं है, तो एल्का एल्कोहल जो है या मिश्रण नहीं है, मैंने पहले भी बता दिया एल्कोहल जो है या मिश्रण नहीं है या एक यौगिक है, तो इसको आप लोग जरूर ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, आलू के चिप्स, आप लोगों को बता दो आलू के चिप्स को सड़ने से बचाने के लिए इन्हें प्लास्टिक बैग में निम्नलिखित के वातावरण में रखा जाता है। कहने का मतलब जो चिप्स आती है आप लोग खाए होंगे, ले जाता है, बहुत सारे चिप्स आती हैं जो कि आलू के बने होते हैं, उनको सड़ने से बचने के लिए इनके अंदर जो एयर, जो इनके अंदर एयर प्लास्टिक बैग में भरा जाता है वो क्या कौन से होता है, यही क्वेश्चन पूछा है। तो 19 नंबर का जो ऑप्शन नंबर सी होगा एन टू, एन टू जो है ये गैस में होती है, ये इसको बचाने के लिए। आपको बता दूं आलू के चिप्स के सड़ने को बचाने के लिए इन्हें प्लास्टिक में, प्लास्टिक जो बैग होता उनमें, वो जो छोटा प्लास्टिक पैकेट होता उनमें नाइट्रोजन के अक्रिय वातावरण में रखा जाता है ताकि ये ख़राब नहीं हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं साथियों, बीस नंबर, एक विलयन लाल लिटमस पेपर को नीले में बदल देता है, इस जो इसका पीएच की संभावना है, इनमें पीएच की जो संभावना होने की है क्या होगी, आप जानते हैं लिटमस पेपर को जब एक लाल विलयन जो होता है, एक विलयन जो लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है तो इसमें पीएच की संभावना क्या होगी, तो 20 नंबर का right answer option number D क्षारीय होगा। लाल लिटमस को नीला कर देता है, अतः इसका जो पीएच मान होगा सेवन से अधिक होगा। तो राइट आंसर मैंने बता दिया ऑप्शन नंबर डी है टेन। तो ये समझ लीजिए जो, जो भी चीज़ें क्षारीय होती हैं उनका मान जो होता है पीएच मान सात से अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं साथियों, जो दिया है हमारा क्या दिया है, <clears throat> इक्कीस नंबर क्वेश्चन दिया है, गुण जो अम्लों द्वारा प्रदर्शित नहीं किया जाता है, ऐसा गुण बताइए जो अम्लों द्वारा प्रदर्शित नहीं किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए है वे स्वाद में खट्टे होते हैं, दूसरा है वे लिटमस को लाल में बदल देते हैं, तीसरा है वे साबुन की तरह प्रतीत होते हैं, चौथा है उनका पीएच मान सात से कम होता है। तो जो इसका ऑप्शन नंबर होगा राइट ऑप्शन नंबर सी होगा, वे साबुन की तरह प्रतीत होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बाईस नंबर क्वेश्चन क्या है, लचीला एवं लचीला एवं तार खींचने योग्य यह उत्तम वर्णन है। तो इसका जो राइट आंसर पूछा है, लचीला एवं तार खींचने योग्य उत्तम वर्णन कौन सा है? धातु का है, यौगिक का है, धातु का है, विलयन का है। तो इन्हीं में से हमको राइट आंसर देखना है। तो ट्वेंटी टू का जो राइट नंबर होगा, option number A is right answer, धातु का। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। देखिए साथियों, ये बीएड प्रवेश परीक्षा जो विज्ञान वर्ग के अभ्यर्थी हैं, जो बीएससी करने के बाद बीएड प्रवेश परीक्षा देने जाएँगे, उनके लिए 2018 में आए हुए ये सारे क्वेश्चन है। आप यहाँ देख भी सकते हैं, सेट जो है हमने प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन लाया है, तो ये आप लोग जरूर ध्यान दीजिएगा। न्यू क्वेश्चन जो आए हुए वही मैंने लाया है। तो थर्टी सिक्स आ गया क्वेश्चन। ऐसे ही अ, अभी हम लोगों ने कहाँ तक देखा है, ट्वेंटी टू तक देखा है, ट्वेंटी थ्री को देखते हैं। ट्वेंटी थ्री नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है साथियों, देखिए कह रहा है मनुष्य की आँख, कह रहा है मनुष्य की आँख किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाती है, इसके किस पर बनती है प्रतिबिंब? जब मनुष्य किसी को देखता है तो उसके आँख में जो प्रतिबिंब बनती है वो कहाँ पर बनती है? ऑप्शन है कार्निया पर, दूसरा दिया है आइरिस पर, तीसरा दिया है पुपिल पर, चौथा दिया है रेटिना पर। तो 23 नंबर का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आप लोग कमेंट बॉक्स में भी जो क्वेश्चन आपको पता रहे तुरंत कमेंट कर दिया करिए। 23 नंबर का right answer option number D. तो हम भी देखेंगे कि यदि आप लोग कितना एक्टिव हैं इसको लेकर के। और इसके लिए आप लोग देख लिए रेटिना पर जो, जो हम लोग देखते हैं वस्तु की प्रतिबिंब रेटिना पर बनता है। आप लोगों को बता दूं, जब हम किसी वस्तु को देखते हैं, किसी चीज़ को जब देखते हैं तो क्या होता है, उनका जो प्रतिबिंब होता है वो रेटिना पर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, चौबीस नंबर क्वेश्चन। आप जो क्षुद्र ग्रह सूर्य के चारों ओर इन ग्रहों की कक्षा के बीच चक्कर लगाते हैं। क्षुद्र ग्रह जो होते हैं वे ग्रहों के चारों ओर जो कक्षा में चक्कर लगाते हैं वे कौन से हैं? तो कौन सा ग्रह है? मंगल एवं पृथ्वी, शुक्र एवं मंगल, बृहस्पति एवं मंगल, मंगल एवं शनि। इसमें आपको बताना क्या साथियों, क्षुद्र ग्रह सूर्य के चारों ओर इन ग्रहों की कक्षा के बीच चक्कर लगाते हैं। ऐसे कौन से दो ग्रह हैं जिनके बीच क्षुद्र ग्रह हैं, बहुत ज़्यादा संख्या में मौजूद हैं, जो जानता होगा उनको पता होगा। और ये कौन कौन से दो ग्रह हैं जिनके बीच ये क्षुद्र ग्रह रहते हैं? तो 24 नंबर का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, बृहस्पति एवं मंगल के बीच क्षुद्र ग्रहों का बहुत ज़्यादा संख्या में वहाँ पर चक्कर लगाते हैं सूर्य का। और 25 नंबर देखते हैं। 25 नंबर जो है निम्नलिखित कोशिकाओं में से किसमें केंद्रक नहीं होता है? पहला है जो ऑप्शन नंबर डब्ल्यू बी सी, दूसरा है आर बी सी, तीसरा है तंत्रिका कोशिका, चौथा है पेशीय कोशिका। तो 25 नंबर का राइट आंसर आपके लिए है जो option number B R B C. जो आर बी सी होता है ये केंद्र केंद्रकहीन होता है, ये आप लोग ध्यान दीजिएगा।
आरबीसी केंद्रकहीन होता है। निम्नलिखित में कौन सी, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सी जो ऊर्जा के प्रकार का प्रयोग जो है जल के इसके तत्वों को अपघटन के हेतु किया जा सकता है? तो यही क्वेश्चन है जो कि जिसमें कहा रहा है कि ऊर्जा के प्रकार का उपयोग जल को इसके तत्वों में अपघटन हेतु किया जा सकता है। ट्वेंटी सिक्स नंबर का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, जो विद्युत ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, मधुमक्खी के डंक, मधुमक्खी के डंक का उपचार किया जा सकता है। जो मधुमक्खी आपको मार देती है या काट लेती है, आप लोग कहते हैं फूल सूज जाता है, तो मधुमक्खी के डंक का उपचार किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है? ट्वेंटी सेवन नंबर, तो पहला दिया सिरका द्वारा, दूसरा दिया सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट द्वारा, तीसरा है पोटेशियम हाइड्रो ऑक्साइड द्वारा, चौथा है नींबू के रस द्वारा। तो यहाँ चार ऑप्शन है, तो ट्वेंटी सेवन नंबर का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मधुमक्खी के डंक का उपचार सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट द्वारा किया जाता है। ये आप लोग ध्यान दे दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं साथियों, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट का राइट आंसर जो है, पहले नंबर क्वेश्चन क्या है? तत्व जिसका पौधों को सर्वाधिक मात्रा में जरूरत होती है, ऐसे तत्व जिसको, जिसकी पौधों की सर्वाधिक मात्रा में जरूरत होती है, तो पहला है सल्फर, दूसरा है कैल्शियम, तीसरा है फास्फोरस, चौथा है नाइट्रोजन। तो इसका राइट आंसर होगा ट्वेंटी एट का option number D, nitrogen, N two gas जो है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर, मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पिछले भी सेट में मैंने इसको ले आया था और ये लगातार क्वेश्चन बनता है। तो ट्वेंटी नाइन नंबर का राइट आंसर होगा जो चार ऑप्शन दिए हैं, तंत्रिका कोशिका, पेशी कोशिका, यकृत कोशिका और वृक्क कोशिका। तो ट्वेंटी नाइन नंबर का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, तंत्रिका कोशिका, क्योंकि मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका यही होती है, कोशिका तंत्रिका कोशिका होती है, तो तंत्रिका कोशिका ही होती है। और उसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है साथियों, जेट वायुयानों के इंजन में इस्तेमाल होने वाला जो आ, विम, विमानन ईंधन है वो कौन सा है? जो जेट विमान होते हैं, जो हम लोग जानते हैं वायुयानों, जो हवाई जहाज, एरोप्लेन्स, जो जेट विमान होते हैं, वायुमान होते हैं, उनमें कौन सा, उनके जो इंजन होते हैं उनमें कौन सा ईंधन इस्तेमाल किया जाता है? तो थर्टी नंबर का राइट आंसर होगा option number B, kerosene. Diesel petrol मत मारिएगा, ना तो सीएनजी मारिएगा, उसमें केरोसिन होता है उनका ईंधन जेट विमान वायुयानों का, और यही होगा राइट आंसर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं थर्टी वन, निम्नलिखित में से सबसे कम सक्रिय धातु है, सबसे कम सक्रिय धातु पूछा है, इसमें से ऑप्शन पहला है मैग्नीशियम, दूसरा है सीसा, चौथा है चांदी, पांचवा जो चौथा है सोडियम। तो थर्टी वन का राइट आंसर जो है आपको बता दें ऑप्शन नंबर सी, चांदी जो है, चांदी जो है दी गई धातुओं में सबसे कम क्रियाशील है और इसलिए इसका राइट आंसर होगा option number C. Next question की ओर चलते हैं साथियों, थर्टी टू, थर्टी टू का राइट आंसर देखिए क्या क्वेश्चन में क्या कह रहा है, एक मोमबत्ती की लौ की सबसे बाहरी परत होती है। हम लोग देखते हैं एक जो मोमबत्ती जलती है उसकी लौ जो लव होती है उनमें कई कलर मिलते हैं, आपको ब्लू मिल जाएगा, पीला मिल जाएगा, सबसे ऊपर रेड मिल जाएगा। तो इस प्रकार से मोमबत्ती के सबसे ऊपरी हिस्से की जो परत होती है उसको क्या कहते हैं? सबसे कम गर्म हिस्सा कहते हैं। ऑप्शन ए है, ऑप्शन बी है सबसे ठंडा हिस्सा, ऑप्शन बी है। तो देखिए इसमें क्वेश्चन में क्या है, एक मोमबत्ती की जो लौ होती है उसकी सबसे बाहरी परत को हम लोग क्या कहते हैं?
बहुत तेज मोबाइल
तो ये देखिए इसका राइट आंसर हम बता दें थर्टी टू, थर्टी टू का right answer option number C है, जो कि सबसे गर्म हिस्सा होता है। आप लोग जानते हैं यदि कोई कैंडल या फिर कोई दिया जल रही तो उसके ऊपर हाथ लगाइए तो जल जाएंगे, बहुत खतरनाक जलता है, बल्कि बीच में उंगली डाल लीजिए तो नहीं जलेंगे आप।
वाला बैक
तो सबसे ऊपर जो होता है हिस्सा वो सबसे गर्म होता है किसी भी कैंडल का या फिर कोई भी जलती लौ का। देखिए तीस तैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या है, जंतु कोशिका एवं वनस्पति कोशिका के बीच मुख्य अंतर क्या है? थर्टी थ्री, थर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर जो ए होगा, ए किस लिए होगा साथियों?
लग जाए।
पोषक होगा, पोषण, पोषण होगा क्योंकि अब पादप कोशिका स्वयं पोषी होती है जबकि जंतु कोशिका परपोषी होती है।
बिजली आता है ले लेता है।
पादप कोशिका में हरित लवक पाए जाते हैं जिसके प्रकाश के संश्लेषण द्वारा वह अपना भोजन बनाती है। दूसरी ओर जंतु कोशिका अपने भोजन को स्वयं निर्णय नहीं कर सकती हैं।
पैसा हो जाए।
तो इस वजह से जो हमारा तैंतीस नंबर का ऑप्शन नंबर ए होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं चौंतीस नंबर, अधिक खाने, अधिक खाने के कारण होने वाली अपच के उपचार हेतु तो निम्नलिखित प्रकार की दवाइयों का प्रयोग किया जाता है।
बैक
जैसे आप कभी ज़्यादा खाना खा लीजिए तो उनमें से कुछ दवाएं हैं जो कि आपके प्रयोग में ली जाती हैं। तो थर्टी फोर का राइट आंसर जो है आप लोगों को बताना है। ऑप्शन दिया है एंटीबायोटिक, दूसरा दिया है एनाल्जेसिक, तीसरा दिया है एंटासिड, चौथा दिया है एंटीडिसेट।
डेस्कटॉप साइट जाए तो
तो इसका right answer option number C है एंटासिड। जो एंटासिड है यही होगा राइट आंसर। और थर्टी फाइव नंबर देखते हैं साथियों, पदार्थ का एक उदाहरण जिसे तरल कहा जा सकता है। थर्टी फाइव नंबर का ऐसा उदाहरण आप लोगों को बताना है। ऑप्शन चार दिए हैं, कार्बन, सल्फर, ऑक्सीजन, फास्फोरस। तो इनमें से कौन से ऐसे हैं जो तरल कहा जा सकता है? तो थर्टी फाइव, थर्टी फाइव का right answer option number C oxygen. जो ऑक्सीजन है इसको हम लोग तरल भी कह सकते हैं। चलिए अब हम लोग थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौदह क्वेश्चन और बचे हुए साथियों, वीडियो में बने रहिए धैर्य बना करके, और पूरा खत्म हो जाएगा सेट आज। थर्टी सिक्स, जल में भार के आधार पर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का अनुपात होता है। तो आप देखेंगे जल में जो भार के आधार पर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का जो अनुपात होता है, थर्टी सिक्स नंबर का right answer option number D होगा। एट अनुपात है वन का अनुपात होता है। और थर्टी सेवन देखते हैं, हमारे अमाशय में प्राकृतिक रूप से उत्पन्न होने वाला अम्ल है। जो हमारा अमाशय होता है उनमें प्राकृतिक रूप से उत्पन्न होने वाला जो अम्ल होता है, नेचुरल जो हम लोग देखते हैं, ये प्राकृतिक देन है जो कि हमारे अमाशय में यह उत्पन्न होता है, तो वो कौन सा अम्ल है? थर्टी सेवन नंबर का right answer option number C hydrochloric अम्ल। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हमारे अमाशय में बनता है। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन क्या है, ए एडीस एडीस मच्छर द्वारा फैलाई जाने वाली डेंगू बीमारी का कारण क्या है? थर्टी एट थर्टी एट का ऑप्शन दिया है, जीवाणु ए दिया है, बी दिया है, विषाणु, सी दिया है, प्रोटोजेवा, डी दिया है कवक। तो थर्टी एट नंबर का राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर बी है, डेंगू बीमारी का कारण विषाणु है, वायरस है। डेंगू बीमारी का कारण जो है वायरस है, विषाणु मतलब वायरस होता है। अब चलिए थर्टी नाइन नंबर, सौ वाट के विद्युत बल्ब द्वारा एक मिनट में कितनी ऊर्जा स्थानांतरित की जाती है? सौ वाट का जो बल्ब जलता है, रेड वाला जो आता है, पीला वाला, पहले अब तो सी एफ एल या फिर एल ई डी लोग यूज करने लगे हैं, जो दस रुपये में, बारह रुपये में बल्ब आता था सौ वाट का, उसके द्वारा एक मिनट में उसमें कितनी ऊर्जा को स्थानांतरित किया जा सकता है? तो थर्टी नाइन नंबर को जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आप लोग इसको निकाल भी सकते हैं, ऑप्शन नंबर डी जो है वो राइट आंसर होगा छः हज़ार जूल। कैसे निकालेंगे साथियों? पी बराबर डब्लू बाई टी होता है, आप लोगों को पता होना चाहिए। तो डब्लू बराबर पी इंटू टी कर सकते हैं। तो टी कैसे करेंगे साथियों, आपको बता दें, जो डब्लू होता है, डब्लू हम लोगों को क्या निकालना है, कितना एक मिनट में कितना जो आ, कितनी ऊर्जा को स्थानांतरित किया जाता है, तो हमको जूल में निकालना है। तो सौ है, सौ दिया हुआ है, सौ करेंगे इंटू क्या दिया है, डब्लू बराबर पी इंटू टी हो जाता है, तो टी साठ, साठ सेकेंड, यहाँ फिर साठ मिनट का एक मिनट में साठ सेकेंड होता है, तो साठ सेकेंड हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे, सौ और सिक्सटी का गुणा करेंगे तो एक हज़ार, छः हज़ार आ जाता है। तो ये हमारा निकल जाता है ऐसे। तो ऐसे में कोई भी क्वेश्चन आ जाए, अगर वाट दिया है और पूछा है कि इतने समय में कितने जूल या फिर कितना ऊर्जा स्थानांतरित की जा सकती है, तो आप लोग निकाल सकते हो आगे चल कर के। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, फोर्टी नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा एक चुंबक द्वारा आकर्षित नहीं होता है? इनमें कौन सा ऐसा पदार्थ है या फिर धातु है जो कि चुंबक द्वारा नहीं आकर्षित किया जाता? पहला स्टील, दूसरा कोबाल्ट, तीसरा पीतल, चौथा निकल। तो फोर्टी नंबर का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जो पीतल। पीतल को आप लोग क्या कहते हैं, चिपका नहीं सकते चुंबक में, ना ही उसके द्वारा वह आकर्षित होता है। चलिए अब फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, नाइन क्वेश्चन और बचे हैं। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन जो है, आयोडीन निम्नलिखित में से किसी एक हार्मोन्स के संश्लेषण हेतु आवश्यक है या हार्मोन है, इसका ऑप्शन पूछा है, दिया है एड्रेनालिन, और दूसरा दिया है ऑक्सीन, तीसरा दिया है इंसुलिन, चौथा दिया है थायराक्सिन। थायराक्सिन जो है फोर्टी वन नंबर का जो राइट आंसर होगा आपको बता दें थायराक्सिन होगा। आप लोग इसको रट लीजिए, याद भी कर लीजिए, लिख लीजिए, किसी भी तरीके भूलना नहीं है। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन बनते हैं जो आपको नहीं आते हैं। फोर्टी टू नंबर देखते हैं क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा क्या दिया है, इम इमल्सन नहीं है। निम्नलिखित में कौन सा इमल्सन नहीं है? पहला दिया है दूध, दूसरा दिया है मक्खन, तीसरा दिया है फ्रेम क्रीम, चौथा दिया है सेविंग क्रीम। तो इनमें से इमल्सन जो कौन सा नहीं है, तो डी वाला ऑप्शन सही है, सेविंग क्रीम। ये चीज़ें आप लोग मेरी तरह भी याद करके रखिए, एग्जाम में बैठेंगे तो अच्छे से पूरे क्वेश्चन कर सकेंगे। फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी पर एक दिन में चार मिनट लंबा होता है, क्योंकि पृथ्वी पर एक दिन लगभग चार मिनट लंबा हो जाता है। हर दिन आप लोगों को पता होना चाहिए चार मिनट का लंबा होता जाता है, इसी वजह से पूरे साल भर में ऐसे लगातार कुछ घंटों की बढ़ोतरी होने के बाद एक साल ऐसा आ जाता है जो कि पूरी फरवरी महीने में एक दिन बढ़ा दिया जाता है। तो इसका लंबा प्रोसेस है, आप लोग ज्योग्राफी पढ़ते होंगे तो पता ही होगा, बाकी अभी वह बताने का विषय नहीं है। लेकिन आप लोग फिलहाल यहाँ यह जानिए, जो 43 नंबर क्वेश्चन है, इनमें पूछा क्या है, पृथ्वी पर एक दिन लगभग चार मिनट लंबा होता है, क्यों क्यों लंबा होता है? 43 नंबर यही क्वेश्चन पूछा है, क्यों लंबा होता है, तो इसका ऑप्शन दिया है पृथ्वी आकार में गोल है, दूसरा दिया है पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, तीसरा दिया है पृथ्वी सूर्य के चारों चक्कर घूमती है, चौथा दिया है पृथ्वी जो है वायुमंडल है, पृथ्वी का जो वायुमंडल है इसकी वजह से। तो 43 नंबर जो है इसका right answer option number D है, पृथ्वी पर वायुमंडल की उपस्थिति के कारण दिन में लगभग चार मिनट की बढ़ोतरी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चौवालीस नंबर क्वेश्चन क्या है, फिश लीवर आयल में अधिक मात्रा होता है। जो फिश लीवर आयल होता है इनमें अधिक मात्रा होती है। यहाँ आपको बताना है, ऑप्शन दिया है ए वाला पहला व दूसरा, बी वाला दिया है दूसरा व तीसरा, सी वाला दिया है पहला व चौथा, डी वाला दिया है केवल चौथा। तो चौवालीस नंबर जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो इसका right answer option number C होगा, पहला और चौथा। पहला क्या है विटामिन ए, दूसरा दिया है विटामिन डी। इसी की जो फिश लीवर आयल होता है इसी की सबसे ज़्यादा मात्रा होती है। अब पैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, एक एन एम, एक जो एन एम है बराबर होता है किसके बराबर होता है? 45 जो नंबर है इसका राइट आंसर आपको बताता है एक एन एम, एक एन एम बराबर होता है, ऑप्शन नंबर कौन सही होगा? पहला दिया है ten power minus nine M M, दूसरा दिया है ten power minus seven C M, दूसरा दिया है टेन पावर सी, सी वाला दिया है ten power minus nine C M, D वाला दिया है टेन पावर माइनस सिक्स से एम। तो इसका जो मीटर दिया है तो इसका राइट आंसर होगा 45 का ऑप्शन नंबर बी। और वन एन एम बराबर होता है ten power minus seven centimetre. Next question चलते हैं, फोर्टी सिक्स नंबर, एक संयोजकता वाले तत्व होते हैं, एक संयोजकता वाले तत्व होते हैं, इनमें से कौन सा राइट आंसर है? ऑप्शन नंबर ए दिया है सदैव धातु, सदैव अधातु, सदैव उपधातु और धातु या अधातु। तो 46 जो है इसका right answer option number D होगा, एक संयोजकता वाले तत्व धातु या अधातु दोनों होते हैं, ये आपको याद करना होगा। 47 नंबर चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन से, निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा की इकाई नहीं है? कौन सी ऊर्जा की इकाई नहीं है? ऑप्शन दिया है ए वाला जूल, दूसरा दिया है न्यूटन मीटर, तीसरा दिया है किलोवाट, चौथा दिया है किलो वाट आवर। तो ये मैंने पहले ही बता दिया कि आप लोगों को बहुत सारे मात्रक यूनिट जो होती हैं याद कर लेनी है, तो बहुत क्वेश्चन बनते हैं। देखिए दो तीन क्वेश्चन इसमें मात्रक वाला बना दिया गया। तो 47 नंबर का right answer option number C kilo watt जो होता है ये हमारे ऊर्जा की इकाई होती है। चलिए अब कुछ और क्वेश्चन बचे हैं, तीन चार, फोर्टी एट, फोर्टी एट नंबर और फोर्टी नाइन, फिफ्टी। तो फोर्टी एट जो है मानव निर्मित रेशा रेयान रासायनिक रूप में मान, समा, समान है। पूछा है मानव निर्मित रेशा या रेयान जो है रासायनिक रूप से समान है। पहला है ए वाला ऊन के, दूसरा है रेशम के, तीसरा जूट के, चौथा कपास के। तो 48 नंबर जो है इसका राइट आंसर है रेयान रासायनिक रूप से कपास के समान होता है। कपास मतलब आप समझते हैं कॉटन के समान होता है। कपास, option number D is right answer. क्या है? अड़तालीस नंबर का option number D is right answer. Next question चलते हैं। चांदी, चांदी की बनी हुई वस्तुएं हवा के साथ लंबे समय के बाद काली पड़ने लगती हैं, ऐसा निम्नलिखित में से एक परत बनने के कारण होता है। ऐसा कौन सा है? ऑक्साइड परत बनता है या हाइड्रोक्साइड परत बनता है या सल्फाइड या फिर कार्बोनेट परत बनती है। आपको पता होता है पायल जो होती है, ऐसे बहुत सारे चांदी के बने हुए जो लंबे, चाहे आप कह सकते हैं तार कह सकते हैं या कोई भी वस्तुएं हुई, वो कुछ समय बाद काली पड़ जाती हैं, तो उसको साफ भी कराया जाता है लोगों के द्वारा। तो उनमें क्या कारण है, कौन सी परत उसमें बैठती है जो काला हो जाता है? तो 49 नंबर का right answer option number C sulphide. Sulphide जो है चांदी की वस्तुओं की सतह पर सिल्वर सल्फाइड की परत जो बन जाती है, जिसके जमा हो जाने के कारण ये काली दिखाई देने लगती है। तो सल्फाइड जो सल्फाइड है इसके वजह से। अब next question, last number question है इस सेट का, और आशा है कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा, और आप लोग वीडियो में यदि अंत तक बने रहे हैं और आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके जाइएगा साथियों, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और बेल आइकन जरूर दबाइएगा, नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा। तो देखिए लास्ट क्वेश्चन क्या है, दूध द्वारा उपलब्ध नहीं कराया गया है। क्या नहीं कराया गया है? विटामिन ए व डी, बी है कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन व वसा, सी है खनिज जैसे फास्फोरस व कैल्शियम, डी है आयरन। तो दूध द्वारा उपलब्ध नहीं कराया गया है, इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन सही होगा जिनके, जिनमें दूध में वो नहीं पाया जाता? तो ऑप्शन नंबर डी है आयरन। आयरन दूध में नहीं मिलता है, यही इसका जो है आयरन क्या है, दूध का स्रोत नहीं है, आयरन दूध आयरन का स्रोत है ही नहीं, इस वजह से option number D is right answer. बाकी आप लोगों के लिए ऐसे ही सेट्स में, चाहे वो कला वर्ग का हो चाहे विज्ञान वर्ग का हो, सब विषयों के, हिंदी इंग्लिश या फिर सामान्य ज्ञान जी के, सभी के क्वेश्चन रीजनिंग के भी लाऊंगा लगातार। अभी बहुत जल्दी आप लोग जुड़ जाइए मेरे चैनल से, और साथ ही साथ आप यदि पीडीएफ चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे यूट्यूब चैनल के अलावा जो हमारा टेलीग्राम चैनल है उसका लिंक है, WhatsApp Group का लिंक है, और भी मेरे अदर प्लेटफॉर्म जो सोशल मीडिया के हैं उनसे भी आप मुझसे डायरेक्टली जुड़ सकते हैं। तो ठीक है, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में साथियों, आज के लिए बस इतना ही।